पराँठे खाना सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है और पराँठे नॉर्मली सभी घरों में बनते हैं। तो सर्दियों में आज हम बनाएंगे बिल्कुल अलग तरह का paratha. ये हम aloo methi ka paratha बनाने जा रहे हैं और ये लच्छेदार paratha बनेगा। सिंपल तरीके से इसे नहीं बनाना है, ये बिल्कुल यूनिक तरीका है। तो इसको अगर आप एक बार बनाओगे तो आपको इसका टेस्ट और इसका क्रिस्प बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे हमने गेहूं का आटा लिया है। आप यहाँ पे आटा और मैदा मिक्स कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा ही लिया है। इसको हमने छान लेना है। अब आटे के अंदर हम कुछ सामान डालेंगे गूंथने के लिए। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे अजवाइन डाल देनी है। एक चम्मच अजवाइन लिया है छोटे वाला, उसको आपने अपने हाथों से क्रश करके इसके अंदर डाल देना है, रब करके यानी कि। और यहाँ पे हमने फ्रेश मेथी ली है। जो मेथी लीव्स होते हैं वो डंठल निकाल के हमने मेथी लीव्स को कट कर लिया है। यहाँ पे हमने डेढ़ कप के करीब ये मेथी डाली है। तो आप अपने आटे के हिसाब से डालिएगा, एक कप भी डालेंगे तो भी चलेगा। और मेथी को आपने बिल्कुल बारीक चॉप करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। दो चम्मच यहाँ पे हमने ऑयल के डाल दिए हैं। यहाँ पे घी मत डालिएगा, ऑयल ही डालिएगा, क्योंकि इसको क्रिस्प देना है हमने। और यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे नमक। नमक आपने यहाँ पे ज़्यादा नहीं डालना है, लाइक थोड़ा सा वन फोर्थ टी स्पून ही डालना है, इसको हल्का सा टेस्ट देने के लिए। अभी हम नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला पानी यूज़ करते हुए इस डो को गूंद लेते हैं। यहाँ पे हमने बिल्कुल सॉफ्ट डो बना के रेडी कर लेना है। बहुत ज़्यादा ढीला नहीं होना चाहिए। सॉफ्ट डो मतलब जैसे थोड़ा सा दबाएं तो ये अच्छी तरह फैल जाए। तो लीजिए, ये हमारा डो बन गया है। अब हम इसे थोड़ा सा नीड कर लेंगे एक मिनट के लिए और इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगा के इसे साइड पे रख देते हैं। इसको रेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तब तक हम इसकी फिलिंग रेडी करेंगे। डो को मैंने इस तरह हल्का सा ऑयल लगा दिया है और साइड पे ढक के रख देते हैं। यहाँ पे हमने आलू लेने हैं। मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं। इनको आपने अच्छी तरह मैश कर लेना है, जैसे कि हम अपनी आलू के पराठे की फिलिंग बनाते हैं सेम वैसे ही। और यहाँ पे अब हम इसके अंदर कटा हुआ अदरक डाल देते हैं और यहाँ पे इसके अंदर डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। स्पाइसेस आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे इसके अंदर प्याज ज़रूर डालिएगा क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पे थोड़ा सा धनिया डाल देते हैं कटा हुआ। और अब इसके अंदर मसाले जाएंगे। नमक डालना है, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा, आधा चम्मच डाला है मैंने। यहाँ पे डाल देते हैं गरम मसाला, आधा चम्मच के करीब डालना है। और यहाँ पे जीरा डालना है साबुत वाला। और थोड़ा सा डालेंगे इसके अंदर हल्दी पाउडर, वो आपकी चॉइस है, डालें या ना डालें, इसका कोई टेस्ट नहीं होता, हल्का सा कलर आएगा। और इसको अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं। अब इसके अंदर एक चीज़ ऐसी डालनी है जिससे इसका फ्लेवर बिल्कुल टेंगी सा हो जाएगा। अब यहाँ पे हमने नींबू लिया है, आधा नींबू इसके अंदर निचोड़ देना है, अच्छी तरह इसका रस डाल देना है। अगर आपके पास नींबू ना हो तो आप इसके अंदर चाट मसाला डाल दीजिए एक छोटा चम्मच। और लीजिए, ये फिलिंग अब हमारी रेडी है। अब हमने अपने डो को ट्रांसफ़र कर दिया था बाउल के अंदर। अब हम इसमें से एक बड़ी सी लोई निकाल लेते हैं। इस तरह हमने एक बड़ी सी लोई निकालनी है और इसको इस तरह पेड़ा इसका बना लेना है। पेड़ा बना के इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हुए इसको बेल लेना है।
नॉर्मल तरीके से पराठे तो सभी घरों में बनते हैं, लेकिन ये हम बिल्कुल अलग तरीके से बनाएँगे और एक बार आप ट्राई करके भी देखिएगा। यहाँ पे इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल हमने लगा देना है, इसको पूरे में स्प्रेड करना है ऑयल को, बिल्कुल किनारों तक, कहीं भी ऐसा ना हो जहाँ रह जाए बिना तेल के, पूरे में आपने लगा देना है। इस तरह आप कोई चाकू या फिर पिज़्ज़ा कटर लीजिए, उससे इसकी पतली पतली स्ट्रिंग्स निकाल दीजिए। अब हम इसे इकट्ठा करेंगे। इस तरह आपने इसको इकट्ठा कर लेना है, जैसे घुमाते हुए इकट्ठा करेंगे। अब हमने इसको घुमा के इसका पेड़ा बनाना है, जैसे इसको इस तरह घुमा देना है, घुमाते हुए इसको इस तरह रोल आउट करेंगे। ऐसे रोल आउट करके इसका एक पेड़ा निकाल लेना है और इसको अब हम ऊपर की तरफ दबाते हुए इसको लॉक कर देंगे। और अब इसके ऊपर हल्का सा आटा लगाते हुए, सूखा आटा लगाइए हल्का सा, और इसको बेल सकते हैं आप। इस तरह मैंने ऐसे ही थोड़ा सा इसको प्रेस कर लिया है हाथों से, अभी मैंने इसको नहीं बेला है। और जब आप इसके अंदर फिलिंग भर लोगे तब हम इसको बेलेंगे। अब इसको मैंने थोड़ा सा बड़ा किया है। अब इसके अंदर फिलिंग की एक बॉल डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने दो चम्मच के करीब फिलिंग डाली है और इस तरह ऊपर से घुमाते हुए इसको लॉक कर देंगे। लॉक करके हमने इसको पहले दबाना है हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा एकदम से बेलन से नहीं करेंगे, नहीं तो ये क्रैक हो सकता है। और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डालते हुए अब हम इसको हल्का हल्का बेलेंगे। पहले थोड़ा सा बेल लेंगे, फिर घुमा लेंगे, फिर थोड़ा सा बेल लेंगे, फिर घुमा लेंगे। ऐसे ही आपने करते हुए इसको अच्छी शेप दे देनी है। थोड़ा सा पतला बेल लेना है, यानी कि बहुत ज़्यादा मोटा ना हो। इस तरह देखिए मैंने इसको पतला सा बेल लिया है, इसकी थिकनेस हमारी इतनी है। अब हम इसे सेक लेंगे। सेकने के लिए मैंने तवे को पहले मीडियम फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दिया है और इसके ऊपर हल्का सा ऑयल डालेंगे और इसको अच्छी तरह स्प्रेड कर देंगे पूरे में। और ऑयल फैलाकर इसके ऊपर डाल देते हैं पराठे को। तो ये जो paratha है मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया है और आप भी इसे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। इसकी जो ऊपर की लेयर्स होती हैं वो बहुत ही क्रिस्पी लच्छेदार बनती हैं और अंदर से ये ऐसा होता है बिल्कुल माउथ मेल्टिंग। आप इसे दही के साथ, बटर के साथ सर्व करेंगे, आपको सबको ये पसंद आएगा। तो इसको हमने बहुत अच्छा सा क्रिस्पी होने तक पका लेना है। देखिए इसको मैं इस तरह दबाते हुए बिल्कुल क्रिस्पी होने तक कुक कर लेती हूँ। तो लीजिए paratha हमारा बहुत ही अच्छा सिक गया है और इस पर कलर भी बहुत ही बढ़िया सा आ गया है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। इसी तरह हमने अपने सारे पराठे बनाकर रेडी कर लेने हैं और इसे गर्मा-गर्म सर्व कीजिए और इसकी लेयर्स का जो एंजॉय है आपको बहुत अच्छा लगेगा। और इसी तरह मैं सारे पराठे पहले बना देती हूँ, फिर आपको मैं दिखाती हूँ।
लीजिए, ये वाला paratha भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसका अंदर का क्रिस्प इसको दिखाते हैं कि ये कैसा बना है। मैं इसको तोड़कर दिखाऊंगी और यहाँ पे इसे बटर के साथ सर्व करते हैं। आपकी चॉइस है, जैसे आपका खाना पसंद हो, अचार के साथ, चटनी के साथ, दही के साथ। तो देखिए, इसको जैसे हम इस तरह एक से दो बार करेंगे तो इसकी जो पूरी लेयर्स हैं ऊपर की वो सारी निकल जाएंगी। आप देख सकते हैं paratha हमारा बिल्कुल क्रिस्प बना था, इसीलिए इसमें क्रैक्स आ गए हैं लेयर्स में और बहुत ही बढ़िया से ये बनकर तैयार हुआ है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो लीजिए, ये बाइट आपके लिए है, एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.